नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 22 जून 2021 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ और एक्सप्लेन पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। आइडिया और एडिटोरियल पेज के बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, वीडियो अपलोडेड है, जाके देख सकते हो। ठीक है, तो देख लेते हैं कौन से इंपॉर्टेंट न्यूज़ है फ्रंट पेज पे। देखो फ्रंट पेज पे जम्मू कश्मीर को लेकर के बातचीत को लेकर के दो आर्टिकल्स है, दोनों की थोड़ी थोड़ी समरी ले लेंगे इन दोनों आर्टिकल्स की। इसके अलावा हम जो डिटेल में डिस्कस करेंगे वो दो आर्टिकल्स हैं। एक तो ये कि ई कॉमर्स कंपनीज़ के भी लगाम लगाने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के द्वारा नई गाइडलाइंस दी गई है, उनके उनके लिए है। और एक ये पीएनबी हाउसिंग और कार्लाइल के बीच में जो चार हज़ार करोड़ की डील को लेकर के बातचीत है, उसको हमने देखो वैसे तो समझ लिया था सुबह एडिटोरियल पेज पे, अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो एक बार फिर से हम इसके बारे में डिस्कशन कर लेंगे। इसके अलावा एक छोटी सी न्यूज़ यहाँ पर है कि दिल्ली हाई कोर्ट के जज ने अपने आप को विड्रॉ कर लिया है जब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जो नए IT rules अभी रिलीज़ किए गए हैं उनसे संबंधित जब पिटिशंस आने लगी, तो थोड़ा सा एक बार जिस लेंगे कि पिटिशन लगाई क्यों जा रही है, क्या मुद्दा आ रहा है। इसके अलावा एक्सप्लेन पेज पे दो आर्टिकल से दोनों डिस्कस करेंगे डिटेल में। एक तो delimitation of Jammu and Kashmir जो शुरुआत वाले फ्रंट पेज के आर्टिकल्स हैं उनके साथ में इसको इंटीग्रेट करेंगे। दूसरा हम देखेंगे फिल्म सर्टिफिकेशन से संबंधित न्यूज़, तो हमने देखो डिटेल में डिस्कस कर ली थी, एक्सप्लेन पेज पे और कवर हो जाएगा तो टॉपिक में कोई डाउट नहीं रहेगा। ठीक है, और इधर हम देखेंगे कि निपा वायरस के लिए एंटीबॉडीज़ का पता पड़ा है कुछ बैट्स में, कुछ चमगादड़ों में। ठीक है, ये नीचे वाला तो देखो सोशल मीडिया ट्रेंडिंग है, काम का नहीं है। आगे देखते हैं वर्ल्ड पेज पे एक न्यूज़ इंपॉर्टेंट है कि ईरान में जो प्रेसिडेंट इलेक्ट हैं रेजी, उन्होंने ये कहा है कि मैं जो बाइडन के साथ मीटिंग नहीं करूंगा। जानेंगे पूरे आर्टिकल को और बाकी एक बार समरी और ले लेंगे वर्ल्ड पेज की। इसके अलावा इकोनॉमी पेज पे एक न्यूज़ ये इंपॉर्टेंट है, यूनाइटेड नेशन ने ये कहा है कि इंडिया 2020 में पांचवा सबसे बड़ा रेसिपिएंट रहा है एफडीआई का। ठीक है, जानेंगे इसको। दूसरा आरबीआई के द्वारा हाउसिंग प्राइस इंडेक्स रिलीज किया गया है जिसमें हाउसेस की प्राइस डाउन जा रही है वो बताया हुआ है। चाइना क्रिप्टो करेंसीज को रोकने के लिए और ज़्यादा हार्डर स्टांस लेने के लिए रेडी है, उसके ऊपर न्यूज़ है, देख लेंगे एक बार। कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड ये इतना कुछ काम का है नहीं। ठीक है, और बाकी देखो जितनी भी न्यूज़ है वो देख लेते हैं डिटेल में, बाकी एक बार समरी देख लेंगे लास्ट में अगर टाइम सही मिला तो। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट न्यूज़ है, गुपकर कोalition को मीटिंग के लिए बुला लिया गया है जिसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से स्टेटमेंट दिए हैं कि चलो माइंडसेट में चेंज हुआ है, it's a good change, ये बात कही जा रही है। तो कहने का मतलब ये हो गया यहाँ पे कि जो जम्मू कश्मीर की जो लोकल पार्टीज़ हैं, पर्टिकुलर बात करें कश्मीर की लोकल पार्टीज़ हैं, उनको मिला करके एक गुपकर अलायंस बना था जिसको बोला था people's alliance for Gupkar declaration, जिसमें कुछ टास्क इन लोगों ने फिक्स किए थे, जिसमें पीडीपी की महबूबा मुफ्ती हो गई, तो नेशनल कॉन्फ्रेंस के फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला हो गए, और बाकी दूसरी और रीजनल पार्टीज़, उन्होंने मिलकर अपना फोकस किया था कि जो 5 अगस्त 2019 को कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस किए, कॉन्स्टिट्यूशनल तो क्या, जो स्टेटस चेंज किया गया था जम्मू कश्मीर का आर्टिकल 370 को इनएक्टिवेट करके और आर्टिकल 350 थ्री थर्टी फाइव को थर्टी फाइव ए को इनएक्टिवेट करके। तो ऐसे में बोले कि अभी सरकार हमें इग्नोर ना करके सेंट्रल गवर्नमेंट हमसे बातचीत कर रही है, तो ये एक अच्छा चेंज है, हम डेफिनेटली बातचीत करेंगे। और दूसरी तरफ यहाँ पे देखो न्यूज़ देखी जा सकती है, कोविड नाइन्टीन के चलते अमरनाथ यात्रा लगातार दूसरे साल सस्पेंड की जा रही है। बस केवल एक सिंबॉलिक यात्रा करवाई यात्रा रहेगी जो कि छप छप्पन दिनों की रहती है, ठीक है, अट्ठाईस जून से स्टार्ट हो जाएगी। तो अमरनाथ यात्रा के बारे में भी ये कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन मिल गई। देखो ऐसे तो पॉइंट ये है कि अभी जम्मू कश्मीर को जब स्पेशल स्टेटस रिवोक किया गया था तो उस टाइम पे ये प्रॉमिस थी कि अभी तो हम यूटी में कन्वर्ट कर रहे हैं, फिर बाद में जम्मू एंड कश्मीर को स्टेटहुड भी दे दिया जाएगा और वहाँ पर इलेक्शन करवा करके जल्दी से जल्दी असेंबली कॉन्स्टिट्यूट करवा देंगे। तो ऐसे में मुद्दा आ जाता है कि अब जम्मू एंड कश्मीर में जो सीटें हैं असेंबली की वो कितनी रहेंगी, या फिर वहाँ पर वोटर्स का काउंट कितना क्या हो चुका है, चेंज कितना हो गया है, तो उसको लेकर के डिलिमिटेशन कमीशन कॉन्स्टिट्यूट किया गया था 2020 में। और 2020 मार्च में जब कॉन्स्टिट्यूट किया गया था डिलिमिटेशन कमीशन, जिसका काम क्या है कि कॉन्स्टिट्यूएंसीज जैसे कि लोकसभा की जो सीटें हैं उनके लिए और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की जो सीटें हैं उनके लिए, तो सीटों में डिवीज़न करने के लिए बाउंड्रीज फिक्स की जाती है पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग। और कोशिश ये होती है कि पूरे स्टेट के अंदर हर सीट के ऊपर अगर पॉपुलेशन देखी जाए कि हाँ एक सीट के ऊपर कितने वोटर्स हैं, तो मोर और लेस इक्वल पॉपुलेशन को कवर किया जाए। तो ऐसे में हर सेंसस के बाद में एक ट्रेंड है कि डिलिमिटेशन किया जाए और जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज की बॉर्डर्स हैं वो फिक्स कर दी जाए, बाउंड्रीज फिक्स कर दी जाए। तो उसी दिशा में आगे बढ़ने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी ये मीटिंग बुलवाई है, ठीक है। इसी चीज़ को लेकर के नीचे वाली न्यूज़ है, इसमें भी ये बताया जा रहा है जो गुलाम नबी आज़ाद हैं कांग्रेस लीडर, उन्होंने ये कहा कि फुल स्टेटहुड हमारी पहली डिमांड रहेगी, बाकी और मुद्दों पर हम ज़्यादा डिस्कशन और आगे करेंगे। फिर बात कही आर्टिकल 370 को लेकर के कि जो ऑटोनॉमी दी हुई थी जम्मू कश्मीर को वो रिस्टोर करने के लिए, तो इन्होंने ये कहा कि मैं अभी बातचीत इस पर कोई कमेंट नहीं करना चाहता, बाकी हम बातचीत करके इस पर भी ज़रूर कुछ ना कुछ मुद्दे उठाए जाएंगे। तो फिलहाल तो जो टारगेट है ना मेन, वो है फुल स्टेटहुड रिस्टोर करना जम्मू कश्मीर को, ठीक है। आगे चलते हैं, अब हम आ गए Explained page पे। यहाँ पर आर्टिकल का नाम है delimitation in Jammu and Kashmir how and why, कैसे और क्यों। देखो यूनियन गवर्नमेंट ने अभी इनविटेशन दिया है 14 की पॉलिटिकल लीडर्स को जम्मू एंड कश्मीर से, ठीक है। तो उसमें अब बातचीत की जाएगी कि अब यूनियन टेरिटरी को स्टेटहुड दे दी जाए और उसके पहले स्टेटहुड देने से पहले ये प्लान क्लियर हो जाए कि हाँ वहाँ पर असेंबली कितनी सीट्स की होगी, वहाँ की जो विधानसभा होगी वो कितनी सीट्स की होगी, और साथ में ये भी कि वहाँ पर विधानसभा बनने से पहले जितनी सीटें फिक्स हो रही हैं उसके लिए हमें डिलिमिटेशन प्रोसेस को कंडक्ट करना होगा। तो ये एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है, तभी जा कर के काम हो पाएगा। तो delimitation delimitation process is a crucial process जिससे कि पॉलिटिकल प्रोसेस स्टार्ट हो सके जम्मू एंड कश्मीर में। अब बात आ जाती है डिलिमिटेशन कमीशन है क्या और क्यों इसकी ज़रूरत होती है। तो देखो, एक तरीके का ये लोकसभा की या जो असेंबली की सीट्स हैं उनको फिक्स किया जाता है कि पॉपुलेशन एक ओवरऑल पूरे स्टेट में देखा जाए तो मोर और लेस इक्वल पॉपुलेशन डिवाइड किया जा सके जो वोटर्स हैं, और फिर उनके हिसाब से नंबर ऑफ सीट्स फिक्स कर दी जाए। तो डिलिमिटेशन कमीशन जो है उसमें आप देखोगे अभी जो मेंबर्स हैं उनके अंदर इलेक्शन कमीशन से एसोसिएटेड एक्सपर्ट्स हैं, तो जुडिशरी के मेंबर्स भी उनमें हैं, हम देखेंगे कौन कौन से मेंबर्स हैं, ठीक है। तो इसमें इस कमीशन के द्वारा जो भी ऑर्डर्स दे दिए जाते हैं ना, वो देखो लॉ के इक्विवेलेंट होते हैं और उस लॉ को कोई भी कोर्ट में क्वेश्चन नहीं किया जा सकता, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। डिलिमिटेशन कमीशन के द्वारा अगर कोई भी ऑर्डर, कुछ भी स्टेटमेंट दे दिए जाते हैं तो उनको कोई चैलेंज नहीं कर सकेगा। काम क्या होता है, बाउंड्रीज को रीड्रॉ करना डेटा बेसिस पे कि हाँ जो लेटेस्ट सेंसस डेटा अवेलेबल है उसके उसके हिसाब से। इससे क्या हो जाता है कि पॉपुलेशन आसानी से डिवाइड हो। एक एक प्रैक्टिकेबल पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो सारे स्टेट के अंदर जितनी भी सीटें हैं उन सीट्स के लिए पॉपुलेशन का जो रेशो है वो आपको सेम मिले। फिर बात आ जाती है कि जम्मू कश्मीर में अभी तक किस तरीके से डिलिमिटेशन का प्रोसेस है वो कंटिन्यू रहा। देखो, जम्मू कश्मीर को हमने ऑटोनॉमी दे रखी थी, ठीक है, तो वहाँ पर जो असेंबली के इलेक्शंस होते थे तो उसके पहले सेंसस भी जम्मू कश्मीर में अपने हिसाब सेंसस हो गई, सेंसस तो चलो कंटिन्यू रही, पर वैसे भी जम्मू कश्मीर में डिस्टर्बेंसेस बहुत सारे रहे, कभी प्रेसिडेंट रूल रहा, कभी मिलिटेंसी के चलते हैं, ओके। तो ऐसे में वहाँ पर जो डिलिमिटेशन का काम है वो जम्मू कश्मीर के द्वारा ही किया जाता है, चाहे वो आप लोकसभा मतलब लोकसभा सीट्स की बात करो, कॉन्स्टिट्यूशन अब, और सॉरी एक सेकेंड, कि उन 2019 अगस्त से पहले स्पेशल स्टेटस दिया हुआ था जम्मू कश्मीर को, तो उसमें उसके हिसाब से वहाँ पर डिलिमिटेशन होता था। अब 2019 के बाद में पहली बार डिलिमिटेशन होगा जहाँ पर लोकसभा की सीटें और जम्मू कश्मीर की असेंबली की सीटें सीटों का delimitation constituent constitution of India के हिसाब से हो, होने वाला है। इसके पहले जम्मू कश्मीर में वहाँ का जम्मू कश्मीर का खुद का कॉन्स्टिट्यूशन था और Jammu Kashmir Jammu and Kashmir representation of people act 1957 था, उसके तहत डिलिमिटेशन होता था। पर अब क्या होगा, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, क्योंकि एक देश एक कानून वाला जो मुद्दा है उसके तहत ही तो ये काम किया गया था, जिसमें अभी ये स्टैब्लिश किया गया था, क्या नाम है इसका, ये स्पेशल स्टेटस रिवोक किया गया था जम्मू एंड कश्मीर का, ओके। तो जम्मू एंड कश्मीर डिलिमिटेशन देखो उन्नीस सौ तिरसठ, तिहत्तर और पचानवे में हो चुका था। ऐसे में लास्ट एक्सरसाइज जो हुई थी उसमें जस्टिस रिटायर्ड के के गुप्ता, उनके लीडरशिप में कमी, उनकी हेडशिप में, चेयरमैनशिप में कमीशन स्टैब्लिश किया था।
और जब प्रेसिडेंट रूल लग रहा था वहाँ पर जम्मू कश्मीर में, तो उस टाइम पर नाइनटीन एटीज़ की बात है, तो 1981 का लेटेस्ट सेंसस था, उसके बेसिस में 1995 का ये डिलिमिटेशन किया गया था फाइनली। तो ऐसे में जम्मू कश्मीर में अभी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से पहली बार होगा, आप ये मान के चलो, ठीक है। 1991 में सेंसस हो नहीं पाया था क्योंकि वहाँ पर क्या थी, प्रॉब्लम चल रही थी स्टेट में, कुछ ना कुछ मिलिटेंसी के लिए इशू चलते आ रहे थे। 2001 की सेंसस हुई जम्मू एंड कश्मीर में, फिर अल्टीमेटली फ्रीज कर दिया गया था कि भाई आगे अब 2026 तक कोई डिलिमिटेशन का प्रोसेस कंटिन्यू नहीं किया जाएगा। 2001 में जो स्टेटस था असेंबली की सीट्स का, बोलो वही हम कंटिन्यू करेंगे। तो उस टाइम पर परिस्थितियाँ कुछ ऐसी थी कि 87 सीट्स हैं टोटल जम्मू कश्मीर असेंबली में, उसमें 46 तो कश्मीर से, 37 जम्मू से, 4 हैं वो लद्दाख से। इसके अलावा 24 सीट्स जो हैं वो रिजर्व रखी जाती हैं पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के लिए, कि वहाँ पर भी तो बहुत बड़ा टेरिटोरियल एरिया है, तो बोले पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से लगभग 24 सीटों को रिजर्व रखा जाता था। तो ये कॉम्पोजिशन था। अब क्या होगा कि अब जम्मू कश्मीर वालों का एक ऑब्जेक्शन आता था कि पहले जो सीटों का रिप्रेजेंटेशन है, तो बोला हमें तो सैंतीस मिली हुई है, कश्मीर को छियालीस, तो ऐसे में कश्मीर वालों की ज़्यादा चलती है। तो अभी जो डिलिमिटेशन किया जा रहा है उसके अंदर जम्मू की तरफ भी ध्यान दिया जाएगा, तो एक बैलेंस बनाने की कोशिश की जाएगी। और रही सही मैं आपको बताइए, लद्दाख की ये जो चार सीटें हैं अब ये रिटर्न आने वाली है नहीं, क्योंकि लद्दाख तो सेपरेट यूनियन टेरिटरी है। जम्मू एंड कश्मीर यूटी को ही स्टेटहुड दिया जाएगा, ना कि लद्दाख को रीमर्ज किया जाएगा, ये ध्यान रखें आप। अब बात आ जाती है कि न्यूज़ फिर से क्यों आई है, क्योंकि जम्मू कश्मीर को स्पेशल स्टेटस रिवोक करने के बाद में डिलिमिटेशन करने की बात कर दी गई थी लोकसभा के अंदर, और ये कहा था कि न्यूली क्रिएटेड यूनियन टेरिटरी को हम स्टेटहुड रिस्टोर करेंगे और वहाँ पर असेंबली सीट्स को भी फिक्स किया जाएगा। तो 6 मार्च 2020 को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा डिलिमिटेशन कमीशन स्टैब्लिश किया जाता है, जो कि रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज जिनका नाम है रंजना प्रकाश देसाई, तो जस्टिस देसाई की लीडरशिप में ये कमीशन स्टैब्लिश हुआ, जिसके अंदर और भी मेंबर्स हैं। उन मेंबर्स में से आप देखोगे इलेक्शन कमिश्नर सुशील चंद्रा भी हैं, तो साथ में Jammu and Kashmir state election commissioner K K Sharma भी हैं, जो कि एक्स ऑफिशियो मेंबर हैं। उसके अलावा वहाँ पर जो पॉलिटिकल पार्टी इसके जो लीडर्स हैं वो भी इन्वॉल्व है, जैसे कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के एमपी फारूक अब्दुल्ला, मोहम्मद अकबर लोन, इसी तरीके से हसनैन मसूदी, इसी तरीके से union minister of state in prime minister office doctor Jitendra Singh और जुगल किशोर शर्मा जो कि बीजेपी के लीडर हैं, ये सारे मिलकर के ये इस इस कमीशन के मेंबर हैं। और अभी इन्होंने फाइनल किया है कि पहले जो 107 सीटें थी उनसे बढ़ा करके हम 114 सीटें कंप्लीट करेंगे, जिससे कि जम्मू रीजन को भी बेनिफिट होगा। फिर बात आ जाती है कि डिलिमिटेशन की अगर बात करें तो अभी की क्या स्टेटस है। देखो मार्च चार तक पिछले पिछले एक साल स्टैब्लिश करने के बाद में ये कहा था कि आपको एक साल के अंदर अंदर रिकमेंडेशंस देनी है, पर कोविड नाइन्टीन के चलते नहीं हो पाया था काम। रही सही में जो कमीशन स्टैब्लिश हुआ देसाई कमीशन, तो उन्होंने टाइम पे काम इसलिए नहीं कर पाए, एक तो कोविड नाइन्टीन, दूसरा जो जम्मू कश्मीर के इलेक्शन कमिश्नर हैं के के शर्मा, वो बेसिकली डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के इलेक्शन में बिजी थे, जो कि दिसंबर में आते आते ख़त्म हुए थे, दिसंबर 2020 में, तो ऐसे में टाइम लग गया। फिर आगे देखो इतना कुछ काम का प्रोविज़न है नहीं जो हमें समझने की ज़रूरत हो, ठीक है। बीजेपी, नेशनल कॉन्फ्रेंस, पार्टीज़ की इनकी बात हो रही है। डिलिमिटेशन कमीशन के बारे में आप ज़रूर एक बार पढ़ना एम लक्ष्मीकांत से, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है Explained page से ही कि गवर्नमेंट ने जो प्रपोजल दिया है अभी फिल्म सर्टिफिकेशन में चेंजेस लाने के लिए, इसके क्या मायने हैं। देखो पिछले हफ्ते की बात है, हमने न्यूज़ देखी थी कि गवर्नमेंट ने अभी एक ड्राफ्ट रिलीज़ किया है Cinematograph अमेंडमेंट बिल 2021, और उसमें ये कहा है कि पब्लिक से हम कमेंट मांग रहे हैं जुलाई दो तक, ठीक है। तो ये जो चेंज लाए जा रहे हैं ये अमेंडमेंट है Cinematograph एक्ट ऑफ 1952। अब इसमें प्रोविज़न क्या किए जा रहे हैं, रिविजनरी पावर्स जो हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट को प्रोवाइड की जा रही है, जिसमें री एग्जामाइन किया जाएगा। इसका मतलब हो गया कि किसी भी पिक्चर को अगर central board of film certification के द्वारा अप्रूवल दे दिया गया है तो उसको सेंट्रल गवर्नमेंट री एग्जामाइन कर सकती है, एक बार चेक करेगी, फिर उसके बाद में आगे काम होगा। अगर सेंट्रल बोर्ड ऑफ सर्टिफिकेशन के अप्रूवल के बाद में भी सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि कुछ प्रॉब्लम है तो उस सर्टिफिकेशन को कैंसिल किया जाए, ऐसे प्रोविजंस किए जा रहे हैं। ये जो नया Cinematograph अमेंडमेंट बिल 2021 का ड्राफ्ट जो रिलीज़ किया गया, अभी तो बस केवल कमेंट मांगे जा रहे हैं। तो ministry of information and broadcasting के अंडर में ही आता है, और मिनिस्ट्री ने ये कहा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को रिविजनरी पावर दी जाएंगी, क्योंकि अगर section five B one clause one का अगर कहीं पे वायलेशन होता है, जिसमें क्या है principle for guidance in certifying film, कि कहीं पर भी अगर किसी भी फिल्म को सर्टिफिकेट मिले कि हाँ जी ये कौन सी कैटेगरी की मूवी है, कौन कौन से व्यूअर्स हैं वो पब्लिक डोमेन में इसको देख सकते हैं, या फिर पिक्चर के अंदर कोई चीज़ें करेक्ट करनी है, मतलब एक तरीके का सेंसरशिप हो गया ये चेक करना, ठीक है, तो उसको ये सेक्शन फाइव बी वन के तहत सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर देनी है। अगर करंट एक्ट की बात करें, उन्नीस सौ बावन का एक्ट जो चलता आ रहा है, उसमें सेक्शन सिक्स है जो कि ऑलरेडी सेंट्रल गवर्नमेंट को ये अलाउ करता है कि गवर्नमेंट जो है वो फिल्म सर्टिफिकेशन की प्रोसीडिंग्स को रिव्यू कर सकती है, ठीक है। एक सेकेंड रुकिए आप। तो मिनिस्ट्री के पास, सॉरी गवर्नमेंट के पास में ऑलरेडी ये राइट्स हैं कि वो रिव्यू कर सकती है, पर वहाँ पर अगर central board of film certification का जो सर्टिफिकेट दिया हुआ है उसके डिसीजन को रिवर्स करने की पावर जो है वो कर्नाटका हाई कोर्ट के एक वर्डिक्ट के बेसिस पे ख़त्म हो गई थी, ठीक है। तो रिवर्स करने का पावर अभी दिया जाएगा, ये आप ध्यान रखें। रिव्यू करने के प्रोविजंस थे, पर अभी सेंट्रल बोर्ड ऑफ सर्टिफिकेशन के सर्टिफिकेट को भी रिवर्स करने की पावर यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट अपने हाथ में लेना चाह रही है। तो बेसिकली क्या था, पहले 1952 के जो Cinematograph एक्ट है उसमें प्रोविज़न था जिसको कर्नाटका हाई कोर्ट ने स्ट्रक डाउन कर दिया था कि, और उसको सुप्रीम कोर्ट ने भी अपहेल्ड किया था नवंबर 2020 में, ये कहा कि रिविजनरी पावर्स हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में नहीं हो सकती एक बार अगर certificate central board of film certification के द्वारा दिया जाता है तो, तो इसलिए ये अमेंडमेंट की ज़रूरत पड़ गई। ठीक है, तो Draft Bill में सीधा सा कहा हुआ है, एक सब सेक्शन है, सब सेक्शन है, अ, अ, मतलब क्लॉज वन, सेक्शन सिक्स का क्लॉज वन है, ठीक है, उसमें ये कहा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो पब्लिक एग्जीबिशन से पहले अगर एक बार किसी भी मूवी को फिल्म सर्टिफिकेशन बोर्ड के द्वारा, central board of film certification के द्वारा अगर सर्टिफिकेट दे दिया जाता है और सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि जो एक्ट है, अभी ड्राफ्ट में लिखा हुआ है ये, ध्यान रखना ड्राफ्ट का मतलब कच्चा है, अभी बिल आएगा फिर उसके बाद में एक्ट बनेगा, अभी तो बिल ही है, ड्राफ्टिंग ही है, ठीक है, कि हाँ कैसा हो सकता है टू बी, ओके। तो ऐसे में अगर section five B clause one of this particular act जो कि ड्राफ्ट में इसके अगर वायलेशन में है तो सेंट्रल गवर्नमेंट उस सर्टिफिकेशन को कैंसिल कर सकता है, ये री एग्जामाइन करने की पावर देने की बात की जा रही है। तो ये सिग्निफिकेंट कैसे है? सिग्निफिकेंट इसलिए है क्योंकि हमने पहले भी एक Explained page पे डिस्कशन की थी जिसमें फिल्म सर्टिफिकेशन अपीलेट ट्रिब्यूनल को सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अबॉलिश कर दिया गया। देखो central board of film certification जो है वो अगर कोई भी फिल्म को सर्टिफिकेट देता है तो वहाँ पर पहले चेक होता है, स्क्रूटनी होती है पूरी मूवी में कि क्या मैसेज जा रहा है, क्या उसका बेस है, सही है गलत है, किस कैटेगरी में उस मूवी को डालना है। तो central board of film certification के द्वारा अगर सर्टिफिकेट दे दिया जाता है, उससे अगर वो फिल्म मेकर्स खुश नहीं है तो उनके लिए एक, एक अपील करने की जगह हुआ करती थी जिसका नाम the film certificate appellate tribunal. अब होता क्या है कि ये फिल्म सर्टिफिकेट अपीलेट ट्रिब्यूनल है ना, इसको भी स्क्रैप कर दिया गया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। एक लेयर और डाल दी, वो ये क्या, इस Cinematograph एक्ट का जो ड्राफ्ट रिलीज हुआ है 2021 का, अगर ये आता है तो central government central board of film certification के सर्टिफिकेट को भी रिव्यू कर देगी और अगर ज़रूरत पड़ी तो उसको रिवर्स भी कर सकती है। तो ऐसे में फिल्म मेकर्स जो हैं उनके द्वारा इसको सुपर सेंसर बोला जा रहा है। यहाँ पर देखो राइटर भी दिया हुआ है, अधूर गोपाल कृष्णन ने ये कह दिया कि ये तो आप सुपर सेंसर लेकर के आ रहे हो। एज सर्टिफिकेशन की बात करें तो अभी तो देखो तीन कैटेगरीज में मूवी को कैटेगराइज किया जाता है central board of film certification के द्वारा। एक तो यू, यू का मतलब हो गया यूनिवर्सल, आराम से कोई भी देख सकता है। You oblique ए का मतलब हो गया यूनिवर्सल है बट एडल्ट बच्चे अगर देखते हैं, एडल्ट बच्चों से कम उम्र के बच्चे अगर देख रहे हैं तो उनको पेरेंटल गाइडेंस की ज़रूरत है, अगर बच्चों की उम्र बारह साल से कम है तो। इसी तरीके से ए लिखा हुआ है, इसका मतलब एडल्ट बच्चे उसको एडल्ट लोग ही देख सकते हैं, बच्चे क्या सॉरी। अब क्या किया जा रहा है कि यू ए कैटेगरी को भी तीन अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया जाएगा कि सात साल से प्लस के बच्चे अगर देखते हैं तो वो कौन सी मूवी होगी, तेरह साल से प्लस के बच्चे देखते हैं तो वो कैसी मूवीज हो सकती है, और सोलह साल से प्लस की जो इंडिविजुअल्स हैं वो अगर देखते हैं तो उनको क्या कौन सी मूवीज़ दिखाई जा सकती है। तो ऐसे में एज बेस्ड ग्रुपिंग की जाएगी, जो कि आप देख सकते हो हमने प्रीवियसली एक देखा था कि इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के द्वारा एक आईटी रूल्स डिक्लेयर किए गए थे, जिसमें ये कहा गया था कि जो ओवर द टॉप ओटीटी जो पब्लिकेशन है, जो भी मूवीज़ दिखा रहे हैं या जैसे यूट्यूब है, ओटीटी है, तो इनके लिए जो गाइडलाइंस दी गई थी एग्जैक्टली वही गाइडलाइंस अभी इनके लिए भी फिक्स की जा रही है एज बेस्ड सर्टिफिकेशन की अगर बात करें। फिर बात आ जाती है प्रोविजन अगेंस्ट पायरेसी। पायरेसी का मतलब हो गया डुप्लीकेसी। डुप्लीकेसी का पॉइंट यहाँ पर इसलिए आ रहा है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं, जैसे सिनेमा हॉल की बात करो, मूवी बना दी, मूवी को फिर बाद में सिनेमा में रिकॉर्ड करके और सीडी डीवीडी पेन ड्राइव में डाल डाल करके बेचते हैं दस दस पंद्रह पंद्रह रुपए में। तो वो पायरेटेड जो मूवीज़ बिकती हैं वो कहीं ना कहीं कॉपीराइट्स का वायलेशन होता है। और ऐसे में ही एक सेक्शन ऐड किया जा रहा है, अभी जो Draft Bill नया लाया गया है उसमें आ, क्या किया जाएगा, तो जो Cinematograph एक्ट है उन्नीस सौ बावन का, उसमें एक सेक्शन ऐड किया जाएगा सिक्स ए ए। उसमें यह कहा जाएगा कि कोई भी अनऑथराइज्ड अगर रिकॉर्डिंग होती है तो उसको प्रोहिबिट करना। कैसे किया जाएगा? सजा देना। सजा के लिए प्रोविज़न ये किए गए हैं कि अगर कोई भी इन प्रोविजंस को वायलेट करता हुआ मिला तो उनको सजा रहेगी, मॉनेटरी भी रहेगी और साथ में जेल भी रहेगी। कम से कम तीन महीने की जेल, ज़्यादा कितनी भी हो सकती है, तीन साल तक, और कम से कम तीन लाख रुपए का फाइन, और ज़्यादा से ज़्यादा जा सकता है कि उस मूवी के प्रोडक्शन में जितना कॉस्टिंग लगी उसका पाँच परसेंट तक। तो ऐसे में मॉनेटरी और पीनल जो प्रोविज़न है वो किए हुए हैं, ठीक है। फिर बात आ जाती है एटर्नल सर्टिफिकेट कि एक सर्टिफिकेशन अगर किसी मूवी को मिल जाता है तो वो कितना टाइम तक चलेगा। देखो अभी फ़िलहाल जो प्रोविज़न है वो है कि एक बार अगर central board of film certification के द्वारा किसी भी मूवी को अलोकेट कर दिया गया है सर्टिफिकेट, तो वो फिल्म केवल और केवल वो दस साल तक अपने हाथ में रख सकते हैं उस सर्टिफिकेट को, ठीक है। तो ये कुछ प्रोविजंस थे जिनके बारे में हमने देखा। एक बार आप खुद से पढ़ोगे और समझ में आ जाएगा। आगे चलते हैं। अब हम आ गए हैं फ्रंट पेज पे फिर से। फ्रंट पेज पे जो न्यूज़ है वो ये कि गवर्नमेंट ने अभी गाइडलाइंस इशू की है कि अगर कोई भी ई कॉमर्स कंपनी कुछ भी तरीके के तरीके से, अब मान लो कि फ्लैश सेल अगर करती है, मतलब अचानक से एक बम्पर प्राइस रिडक्शन करके और मार्केट मतलब अपने प्लेटफॉर्म पे सेल सेल लगाते हैं कि हाँ जी ये प्रोडक्ट इतना सस्ता मिल जाएगा, और उसके पहले आपको पता है कि flash sale flash sorry flash sale जब होती है, इस तरीके की सेल के पहले एक स्पेसिफिक डेट दे दी जाती है और उसमें पूरा कैटलॉग शेयर कर दिया जाता है अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, ये बड़ी जो ई कॉमर्स कंपनीज हैं उनके द्वारा कि भाई इतने रुपए से इतने रुपए सस्ते करके हम ये बेच रहे हैं, आप इस दिन खरीदो। तो ऐसे में क्या होता है, बम्पर सेलिंग कर दी जाती है इनके द्वारा। तो गवर्नमेंट ने ये कहा है कि आपको ये स्पेसिफिक फ्लैश सेल्स हैं इनको तो देखो बैन करने की बात कही है, स्पेसिफिक बोला गया, इसका मतलब क्या हो गया, कुछ को छूट दी जाएगी, कुछ जो फ्लैश सेल होती हैं उनको छूट दी जाएगी, पर जहां पर भी माल प्रैक्टिसेस करती हुई मिलेंगी ना e commerce companies in flash sale के टाइम पे, उसको बैन किया जाएगा। तो कहने का मतलब ये हो गया कि सरकार इन पर भी अब लगाम लगाने की पूरी तैयारी कर चुकी है, रेगुलेशंस आ गए हैं। तो ministry of consumer affairs, food and public distribution के द्वारा अभी स्वीप चेंजेस किए गए हैं और अभी नए rules the consumer protection e commerce rules 2020 जो हैं उनको इम्पोज करने की शुरुआत कर दी है। और ये कहा है कि ऑनलाइन रिटेलर्स जो हैं, ई कॉमर्स कंपनीज, उनको अब स्पेसिफिक फ्लैश सेल को बंद करना पड़ेगा, ठीक है। और इसके साथ साथ में गवर्नमेंट एजेंसीज के साथ में इनको कोलेबोरेशन भी रखना पड़ेगा। ड्राफ्ट में साफ साफ ये कहा है, मंडे को ये आप कहोगे जो ड्राफ्ट रूल है इसमें देखो कि जो अभी हमने देखा ना, अभी 26 तारीख से इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंटरमीडियरीज के लिए जो लॉज आए हैं, एग्जैक्टली उसी मेथड के ऊपर ये काम कर रहा है, जिसमें काम फोकस क्या है कि इन प्लेटफॉर्म्स को प्योरीफाई किया जाए। क्योंकि एक ऑब्जेक्शन बार बार आ रहा है कि ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स हैं वो कुछ कंपनियों के प्रोडक्ट्स ही बेच रही हैं और वो भी उन कंपनियों के प्रोडक्ट ज़्यादा बेच रही हैं जिनसे उनको फ़ायदा ज़्यादा है। तो ऐसे में क्या हो जाता है कि वो माल प्रैक्टिसेस परफॉर्म कर रहे हैं और जो छोटे रिटेलर्स हैं, जो हमारे यहाँ पर गाँव, जो डोमेस्टिक रिटेलर्स हैं हमारे यहाँ के छोटे दुकानदार हैं, वो लोग उनको नुकसान हो रहा है इस चीज़ के चलते। तो ऐसे में सरकार की ये ड्यूटी थी कि इसके ऊपर एक करेक्शन, एक लगाम लगाई जाए। तो नए प्रोविजंस की अगर बात करें तो ई कॉमर्स कंपनीज को देखो खुद को रजिस्टर करवाना पड़ेगा DPIIT, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर ही आती है, ठीक है, department of promotion for industry and internal trade के साथ में अपने आप को रजिस्टर कराना पड़ेगा। साथ में अपनी इंफॉर्मेशन भी शेयर करनी होगी गवर्नमेंट एजेंसीज के साथ में, या फिर कोई भी लॉफुल अथॉरिटी अगर सरकार के द्वारा बना दी जाती है या फिर जो एग्जिस्टिंग अथॉरिटीज़ हैं उनको ऑथोराइज कर दिया जाता है कि आप ई कॉमर्स के ऊपर मॉनिटरिंग रखो, तो उनके साथ में इंफॉर्मेशन शेयर करनी पड़ेगी ई कॉमर्स कंपनीज को। वजह क्या है, एक तो देखो इन्वेस्टिगेशन हो करने की ज़रूरत पड़े तो इन्वेस्टिगेट टाइप पे कर सके, प्रोटेक्टिव मैनर के अंदर काम किया जा सके, जो मैंने बताया कि हाँ ई कॉमर्स कंपनियाँ कंपनीज जो है वो अपने खुद के प्रॉफिट को इंक्रीज करने के चलते दूसरों को कॉम्प्रोमाइज़ करती है, और cyber security point of view, क्योंकि ये सारा ऑनलाइन काम होता है। इसके अलावा वेरिफिकेशन ऑफ आइडेंटिटी के पर्पज से भी ये प्रोविज़न है, तो प्रिवेंशन भी करना, प्रोटेक्शन मैंने बताई दिया, डिटेक्शन की बात हुई कि इन्वेस्टिगेशन भी करने की जरूरत पड़े तो हो जाए, प्रोसिक्यूशन भी करने के काम में आ सकता आ सकता है। तो ओवरऑल क्या आ गया, साइबर सिक्योरिटी और बाकी लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना कि एक बैलेंस बने, एक इक्विटेबल एनवायरनमेंट बनाने की कोशिश की जा रही है सरकार के द्वारा। इसमें प्रपोज्ड जो अभी रूल्स हैं इनमें ये कहा है कि ई कॉमर्स कंपनीज को within 72 hours of any order of the authority उनको अपना एक्शन लेना पड़ेगा। मतलब कोई भी अथॉरिटी अगर ये कह दे कि भाई आप हमें हमारे साथ में आप अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर करो, इतने दिन हो गए, या फिर इस पर्टिकुलर पर्टिकुलर कंसर्न के ऊपर आप बताओ कि आपके क्या एक्शंस हैं, अमेज़न को बोल दे मान लो गवर्नमेंट की कोई भी अथॉरिटी, तो बहत्तर घंटों के अंदर अंदर इन्फॉर्मेशन शेयर करनी पड़ेगी इन ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स को, ठीक है। अगर इंटरमीडियरी की बात करें, आईटी इंटरमीडियरीज की, उसी लाइन के ऊपर देखो कंज्यूमर अफेयर मिनिस्ट्री ने भी ये लाइन शुरू की है।
इसके अलावा रूल्स में ये भी मैंडेट किया है कि आप एक grievance officer grievance officer appoint करोगे, एक चीफ कंप्लायंस ऑफिसर और एक नोडल कॉन्टैक्ट पर्सन अपॉइंट करोगे जो कि 24/7 वहीं पर अवेलेबल होंगे और कोऑर्डिनेशन में काम करेंगे किनके, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के साथ में, जैसे कि पुलिस हो गया या कोई भी इंटेलिजेंस एजेंसी है, उनको अगर इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत पड़ी तो आप उनको बताओगे। देखो फरवरी वाला जो मुद्दा था वो हमने ऑलरेडी देख लिया कि सोशल मीडिया कंपनीज़ के ऊपर भी इसी तरीके के ऑब्लिगेशन लगाए गए हैं। वो बात ठीक है कि व्हाट्सएप सहित बहुत सारी कंपनीज़ ने पिटीशन लगा रखी है, तो दिल्ली दिल्ली हाई कोर्ट में है व्हाट्सएप की, और ये कह रहे हैं कि भाई आप इस तरीके की बात करो, जैसे आपने सोशल मीडिया इंटरमीडियरीज लॉज के बारे में हमने बात की थी, रूल के बारे में, तो उसमें क्या था कि अगर कोई भी ऐसी इन्फॉर्मेशन जो कि आ, सरकार के द्वारा जो गाइडलाइंस दी हुई है उनके हिसाब से वायलेटिव है, अगर वो वायलेट करती है या फिर उनको ब्रीच करती है उन गाइडलाइंस को, तो ऐसी परिस्थितियों में आप देखोगे कि उस यूज़र की आइडेंटिटी को ओपन करने की बात कही गई है इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे कि भाई आप बताओगे कि ये जो डिसइंफॉर्मेशन है ये कहाँ से ओरिजिनेट हुई है, ठीक है, ये जो गलत सूचना है ये कहाँ से शुरू हुई है आप बताओगे। तो व्हाट्सएप का ये कहना है कि ये यूज़र प्रिवेसी के अगेंस्ट में है, जो कि आर्टिकल आपके कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के आर्टिकल 21 में एनविसाज्ड है, तो वो चीज़ यहाँ पर आ जाती है आईटी रूल्स के लिए, और यही चीज़ कहीं ना कहीं ये जो ई कॉमर्स कंपनीज हैं ये भी उठा सकती हैं। गवर्नमेंट ने देखो नोटिफाई किया है कंज्यूमर प्रोटेक्शन या भी ई कॉमर्स रूल तेईस जुलाई दो हज़ार तेईस दो हज़ार बीस तक का प्रोविज़न है, अभी तो कमेंट मांगे जा रहे हैं, फिर फाइनल कर दिए जाएंगे, ठीक है। और जो भी है अगर कोई भी इन रूल्स को वायलेट करता हुआ मिलता है तो उनके खिलाफ में एक्शन लिया जाएगा कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 2019 के तहत, ठीक है। ओरिजिनल रूल्स की बात करें तो देखो ट्रांसपेरेंसी की तो बात पहले भी की गई है कि आप कोई भी तरीके से गलत प्रैक्टिसेस को फॉलो नहीं करोगे जिसके चलते आपके जो कॉम्पिटिटर्स हैं उनको नुकसान पहुंचे। और इलेक्ट्रॉनिक नेटवर्क की अगर बात करें तो यहाँ पर देखो कि ये अमेज़ोन, ये फ्लिपकार्ट और ये ये बहुत सारी ऐसे प्रैक्टिसेस परफॉर्म करते हैं जिसके चलते छोटे जो रिटेलर्स हैं उनको नुकसान हो जाता है। दूसरा, हमारे यहाँ पर इन्वेंट्री मॉडल्स की बात करो या फिर जो मॉडल मार्केट की बात करें, एक सेकेंड, तो उन सभी पर ये रूल अप्लाई होंगे, ठीक है। ये रूल जो है वो कोई भी गुड्स और सर्विसेज सेल करने वाली हर एक फर्म पे अप्लाई है जो कि डिजिटल या इलेक्ट्रॉनिकल नेटवर्क पे काम कर रही है, चाहे वो डिजिटल प्रोडक्ट सेल आउट क्यों ना करे, ठीक है। सभी तरीके के मॉडल्स जो ई कॉमर्स पे काम कर रहे हैं, चाहे उसमें मार्केट प्लेसेस की बात करो या इन्वेंट्री मॉडल की बात करो। मार्केट प्लेस का मतलब तो ये हो गया कि जैसे कि एक कंपनी ने अपनी वेबसाइट बनाई और वो दूसरे कंपनीज के प्रोडक्ट को बेच रही है अपने प्लेटफॉर्म पे, जबकि इन्वेंट्री मॉडल में क्या होता है कि आप अपनी एक कोई कंपनी अपनी खुद की वेबसाइट बना रही है और वहाँ पर प्रोडक्ट भी अपने खुद के ही बेच रही है, तो ये इन्वेंट्री मॉडल हो जाता है, ठीक है। या फिर multi channel single brand retailer हो कोई भी, या फिर सिंगल ब्रांड रिटेलर हो, कोई भी हो, इलेक्ट्रॉनिकली अगर वो गुड्स और सर्विस सेल कर रहा है तो वो सबके ऊपर ये रूल्स अप्लाई होंगे।
इसके अलावा अगर देखा जाए तो ई कॉमर्स नॉर्म्स को थोड़ा और कड़क किया जा रहा है, स्ट्रिंजेंट बनाया जा रहा है data collection point of view से, क्योंकि ये बड़ी कंपनियां अनफेयर एडवांटेज ले सकती हैं। जैसे कि व्हाट्सएप के ऊपर क्या ब्लेम लगाए जाते हैं, क्योंकि व्हाट्सएप की अभी प्रिवेसी पॉलिसीज़ आपके सामने पॉपअप होके आती है जैसे ही आप कोई भी फंक्शन परफॉर्म करना चाहते हो व्हाट्सएप पे, तो उसमें क्या लिखा रहता है कि हम फेसबुक पे की हमारी हमारी पेरेंट कंपनी फेसबुक है और फेसबुक की मार्केटिंग पॉलिसीज़ में हम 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 आपका डेटा जो वो शेयर कर सकते हैं, तो वो अनफेयर एडवांटेज ना ले सके, तो ऐसे में सरकार ने ये लॉज को थोड़ा और टाइट किया है। साथ में स्पेसिफिक फ्लैश सेल्स को भी बैन करने की बात की गई है। ऐसा नहीं कि जो conventional e commerce flash sales हैं उनको बंद कर दे, उनको अलाउ रखा जाएगा, पर कुछ स्पेसिफिक, स्पेसिफिक का मतलब ये हो गया, अब ये थोड़ा सा वेग वर्ड है कि आप किसको स्पेसिफिक बोलोगे, एक्सपर्ट्स का ओपिनियन डेफिनेटली आएगा। स्पेसिफिक आप किसको बोलने वाले हो, इसका मतलब तो ये हो गया कि मिनिस्ट्री को जो स्पेसिफिक लगेगा उसको बैन कर दिया जाएगा और जिसको जो कन्वेंशनल फ्लैश सेल लगेगी वो कन्वेंशनल बोल दी जाएगी। थोड़ी सी इसमें क्लैरिटी नहीं है अभी तक। इसके अलावा आप प्राइस इंक्रीज़ करने की बात करो या फिर एक लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करो, वो प्रमोट करने के लिए कोशिशें की जा रही है, ये मिनिस्ट्री के द्वारा ये बात बोली गई। फ्लैश सेल का मतलब क्या होता है, सिंपल सी बात है, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर वही डिस्काउंटेड रेट के ऊपर प्राइस को रिड्यूस करके और आने वाली एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड से पहले ही फिक्स कर देते हैं कि हाँ भाई इस तारीख को पोर्टल पे हम सेल करने वाले हैं, तो एक रश आता है ऑटोमेटिकली कंज्यूमर्स का कि हाँ अब की बार यार ये स्मार्टफोन जो है एप्पल आई इलेवन या आई ट्वेल्व, ठीक है, ये ऐसे तो इतना महंगा बिक रहा है, अमेज़ोन इस पर्टिकुलर डेट को पचास परसेंट डिस्काउंट दे रहा है, तो कौन वहाँ पर नहीं जाएगा। तो ऐसे में जो रिटेलर्स हैं उनको नुकसान हो जाएगा कि नहीं, बस वो चीज़ है, उस चीज़ को कंटेन करने के लिए सरकार के द्वारा गाइडलाइंस दी गई है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि सेबी के बाद में सेबी ने जैसे रेड फ्लैग दिया, देखो पीएनबी हाउसिंग ने अपने चार हज़ार डॉलर्स चार हज़ार करोड़ रुपए के लगभग शेयर्स रिलीज़ किए, और वो भी कैसे थे, प्रेफरेंशियल शेयर्स। उसमें टारगेट ये था कि जो Carlyle American private investment company है वो इन्वेस्ट करने वाली थी। अब इन्वेस्टमेंट भी ऐसा था कि कार्लाइल जैसे इन्वेस्ट कर देती तो इसमें लगभग पचास परसेंट से ज़्यादा शेयर्स हाथ में लग जाते किसके, कार्लाइल के। तो आप देखो पूरी की पूरी ये कंपनी क्या हो जाती, यहाँ पर मैनेजमेंट पूरा चेंज हो जाता। तो जो स्मॉल स्टेक होल्डर्स हैं, जो छोटे इन्वेस्टर्स हैं, उन लोगों की बात सुनी नहीं गई। एक तो ये मुद्दा था कि एक कंपनी को पूरा का पूरा आप हैंड ओवर कर रहे हो, कंपनी को एक तरीके से मालिकाना हक दे रहे हो, पचास परसेंट से ज़्यादा अगर चली जाती है किसी के हाथ में तो वहाँ पर देखो बहुत पकड़ बन जाती है। पचास परसेंट से ज़्यादा वोटिंग राइट्स अगर किसी भी एक कंपनी के पास में चले जाते हैं, किसी भी एक कॉरपोरेट के, तो ऐसे में एक तो ये मुद्दा है। दूसरा, आपने जो यहाँ पर पीएनबी हाउसिंग के द्वारा जो शेयर्स रिलीज़ किए गए फंड रेज करने के लिए कि हाँ जी मार्केट में हम शेयर्स रिलीज़ करेंगे और जिसको इन्वेस्ट करना है वो इन्वेस्ट कर दे, उसमें आपने प्रेफरेंस किसको दी है, कार्लाइल को दे दी कि भाई कार्लाइल ही इन्वेस्ट करेगा, और उसके लिए क्या प्रैक्टिस कर दी, एक तो प्रेफरेंशियल इश्यूज तो आपने किए ही, शेयर तो इशू किए ही, पर साथ में आपने शेयर्स की प्राइस भी राइज कर दी कि कोई नॉर्मल इंसान तो उसमें इन्वेस्ट कर ही ना सके, इन्वेस्टमेंट के लिए आए तो कार्लाइल आ जाए। तो एक तो मुद्दा इसके बारे में ये फंसा पड़ा है। दूसरा पचास परसेंट वाला मैंने आपको बता ही दिया। तीसरा मुद्दा यहाँ पर यह फंस जाता है कि पीएनबी हाउसिंग के ही जो मेंबर्स हैं, ठीक है ना, जो ऑलरेडी अच्छी खासी पोस्ट पे बैठे हैं, वो लोग कार्लाइल के थ्रू अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं। तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आया कि नहीं कि आपने पीएनबी हाउसिंग के पैसे को राइज कर दिया और इन्वेस्टमेंट कार्लाइल के थ्रू खुद ही करवा रहे हो। तो ऐसे में पहले तो सेबी ने देखो इस इस पूरे मुद्दे के ऊपर बैन लगा दिया कि बिल्कुल अलाउड नहीं है, आपको क्लैरिटी देनी पड़ेगी। अब गवर्नमेंट भी इस चीज़ को लेकर के चिंता में है कि वाकई में ये तो बहुत गलत बात हो जाती अगर ये इंप्लीमेंट हो जाता। वो बात अलग है कि अभी पीएनबी हाउसिंग जो है वो सेबी के मना करने के बाद में अब सिक्योरिटी अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास में गया हुआ है कि आप हमें क्लियर करो कि हम गलत हैं कि सही है, हमने जो भी किया है, ठीक है। तो ये मुद्दा देखो हमने पहले डिटेल में डिस्कस अच्छे से कर लिया है। और इधर आप देख सकते हो कि एक्सपर्ट जो हैं यहाँ पर हमारे India में इन्वेस्टर्स, उन्होंने इस कार्लाइल के लिए बोला है कि ये अल्ट्रा वायरस है, ultra vires of the company's article of association, मतलब ये इस पूरे सिस्टम में एक डिसरप्शन का काम कर सकता है। जैसे कोविड ने सब कुछ हिला के रख दिया ना, बोले इस तरीके की प्रैक्टिस को अगर सेबी अलाउ कर देगा तो आने वाले टाइम पे पता नहीं कौन कौन सी कंपनीज में इस तरीके से जब ड्रास्टिक चेंज आ जाएंगे। और जो स्मॉल स्टेक होल्डर्स हैं जिनका पैसा लगा हुआ है इन कंपनीज में, जैसे पीएनबी हाउसिंग में लगा हुआ है, उनके इंटरेस्ट को कौन प्रोटेक्ट करेगा? इसीलिए तो सेबी है ना, ठीक है। तो सेबी के बारे में आप एक बार ज़रूर पढ़ना डिटेल में। आगे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है, दिल्ली हाई कोर्ट के जज ने खुद को दूर कर लिया है IT rules के अगेंस्ट में जो भी केसेज आ रहे हैं उनसे, ठीक है। तो जस्टिस अनूप जयराम बम्बानी दिल्ली हाई कोर्ट ने खुद को दूर कर लिया है क्योंकि अभी जो information technology intermediary guidelines and digital media ethics code rule 2020-21 की बात करें तो उसको लेकर के बहुत सारी प्लेटफॉर्म्स, जिसमें व्हाट्सएप एक है तो फ्लिप ट्विटर दूसरी है, और और भी बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, जैसे कि अभी जो केस की जिसकी हम बात कर रहे हैं वो है क्विंट, ठीक है, क्यू लिखा हुआ आता है ना, आप देखते हो कई बार डिटेल्स में, इसका यूट्यूब चैनल भी है। तो क्विंट ने अपनी तरफ से चैलेंज किया है और ये कहा है कि ये जो नई गाइडलाइंस हैं ये वायलेट करती हैं आर्टिकल 14 राइट टू इक्वालिटी को, और वायलेट करती हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 19 क्लॉज 1 सब क्लॉ सब क्लॉज ए को, जिसमें right to freedom of speech and expression है, उसको ब्रीच कर रही है। अब देखते हैं होता है क्या। फिलहाल तो इन्होंने जो सवाल उठाए हैं उसको नोटिस करने की बात मैंने यहाँ पे की थी, जो इन लॉज को वायलेशन की बात की जा रही है। बाकी तो टाइम टाइम पे बस कंटिन्यू बने रहो आप, कॉन्सेप्ट्स क्लियर होते चले जाएंगे आपके, ठीक है। आगे चलते हैं।
अब हम आ गए हैं वर्ल्ड पेज पे। तो अभी ईरान में इलेक्शंस हो गए हैं। इलेक्शंस के रिजल्ट में ये पता पड़ा है कि अभी इब्राहिम रेजी करके इंडिविजुअल वो अभी प्रेसिडेंट बनेंगे। अभी इनको प्रेसिडेंट इलेक्ट इसलिए बोला है क्योंकि अभी इन्होंने शपथ नहीं ली है, ठीक है। तो ईरान के प्रेसिडेंट इलेक्ट ने ये कहा है कि मैं बाइडन से कोई बात नहीं करने वाला हूँ, मैं कोई बात मीटिंग ही नहीं करने वाला हूँ जब इनसे बातचीत की गई। और साथ में ये कहा कि तेहरान का जो बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम है वो कंटिन्यू रहेगा, कोई नहीं रोक पाएगा इसको, ये बात इन्होंने कही। तो एक तरफ तो कल हम बात कर रहे थे कुछ आशा की किरणों की कि जैकपोआ जो साइन हुआ था 2015 में उसमें रिवाइवल है। अब रही सही में यहाँ पर प्रेसिडेंट के ऐसे स्टेटमेंट आते हैं तो एक और क्वेश्चन मार्क लग जाता है कि क्या वाकई में वेस्ट एशिया में शांति आ पाएगी। देखो अगर यहाँ की बात करें इब्राहिम रईसी की, तो ये देखो इनको कंसिडर किया जाता है ईरान के अंदर कि ये ह्यूमन राइट्स के डिफेंडर हैं, ऐसा कहा जाता है। 1988 में मास एग्जीक्यूशन हुआ था वहाँ पर, तो लगभग 5000 लोगों की डेथ हुई थी। तो इसमें इन्होंने बहुत हद तक अपने लोगों को प्रोटेक्शन प्रोवाइड की थी, तो इनकी एक अलग ही इमेज है वहाँ पे। यूएसए तैयार है, यूएसए पे प्रेशर भी है कि वो अब लगातार अपनी खुद की जो सैंक्शंस लगाए हुए हैं ईरान पर वो कम करें, और ये बात रईसी ने अपनी फर्स्ट कॉन्फ्रेंस में बोली भी है। पर देखने वाली बात यह है कि आगे किस तक, किस करवट बैठेगा ऊँट, अभी कुछ भी क्लियर नहीं है। इसके अलावा ईरान अपनी खुद के स्टेक्स को बिल्कुल भी डाउन नहीं होने देना चाहता वेस्ट एशिया में, क्योंकि वेस्ट एशिया की अगर बात करें तो ईरान एक तरफ शिया कम्युनिटी है तो ऑपोजिशन में है सुन्नी कम्युनिटी लेड जो लीड की जाती है सऊदी अरब के द्वारा। तो इन दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट देखोगे तो यमन में हौती रिबेलियंस हैं, ठीक है, हौती रिबेल्स यमन में ऑपरेट करते हैं, तो उनको तो सपोर्ट दिया जाता है किसके द्वारा, ईरान के द्वारा। और वहाँ की सरकार यमन की जो कि सुन्नी कम्युनिटी से बिलोंग करती हैं उसको सपोर्ट दिया जा रहा है सऊदी अरब के द्वारा। तो वहाँ पर भी आमने सामने तो बोले हम कंटिन्यू रखेंगे हमारे अलाइज के साथ में एंगेजमेंट जो कि मिलिटेंट्स हैं। लेबनान की बात करें तो वहाँ पर हेजबोल्ला करके एक ग्रुप ऑपरेट करता है, उसको भी लगातार कोऑपरेशन दिया जा रहा है इसके द्वारा, ईरान के द्वारा। वजह कि सऊदी अरब और इसराइल इन काउंटर करने के लिए, क्योंकि लेबनान की बॉर्डर शेयर होती है, हमने बात की थी इसराइल से उधर, और सऊदी अरब और ईरान की ये जो राइवलरी है इसका असर देखो थ्रू आउट वेस्ट एशिया देखने को मिलता है। इसके अलावा आप देखो कि तेहरान, पहले तो देखो यूएसए के साथ में ईरान के बहुत अच्छे रिलेशन थे, फिर 1979 में इस्लामिक रेवोल्यूशन आता है, तब जाकर के ईरान के रिलेशन इससे बिगड़ना शुरू हो जाते हैं यूएसए से, ठीक है। अभी तक इतने बुरे बिगड़े हुए हैं कि दोनों के बीच में लड़ाइयाँ चलती रहती हैं, कोई ना कोई मोर और लेस लॉसेज एक दूसरे को सामना करना पड़ता रहता है। कल हमने एक स्टेटमेंट देखा था, या फिर मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर एक रिलीजियस लीडर हैं जिनका नाम है, सुप्रीम लीडर हैं ईरान के, आयतुल्लाह अली खमीनी। तो ये भी क्या है, यूएसए को बिल्कुल डिस्कार्ड करते हैं, बोले यूएसए केवल और केवल फ़ायदा उठाता है और इसका इससे अलग करो, और कहीं ना कहीं बात भी सही है ये।
बट पॉइंट ये आ जाता है कि अब इब्राहिम रेजी जो कि प्रेसिडेंट इलेक्ट हैं वो भी अब इन्हीं की भाषा बोल रहे हैं, तो चांसेस ये हैं कि supreme leader Ayatollah Ali Khamenei की बातें अब ज़्यादा मानी जाएगी ईरान में। अब आगे तो पता पड़ेगा कि ईरानियन स्टेट अब क्या करेगा, किस तरीके से अब परफॉर्म करने वाला है, क्योंकि सिचुएशन बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है अभी भी। और ये आपके सामने ये इमेज रही इब्राहिम रेजी। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि India पांचवा लार्जेस्ट कंट्री है जहां पर एफडीआई आया है 2020 में यूनाइटेड नेशन के द्वारा चौंसठ बिलियन डॉलर। तो ये डेटा आप लिख सकते हो पहली चीज़ तो। अब ये बात आ जाती है कि ये इन्वेस्टमेंट को लेकर के रिलेटेड ये रिपोर्ट कौन रिलीज़ करता है यूनाइटेड नेशन में, तो ये लाइनें इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन प्रीलिम्स में ऐसे कैसे आ जाएगा कि वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2020 2021 कौन रिलीज, किसने रिलीज़ की, तो United Nation Conference on Trade and Development, UNCTAD, simple सा ये इसने रिलीज़ किया है और बताया कि India में चौंसठ बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट आया 2020 में। ठीक है, तो इसी लाइन के लिए मैं यहाँ पर खींच के लेके आया था आपको। खैर दूसरी रिपोर्ट देख लेते हैं, ये इकोनॉमी पेज शुरू हो चुका है। नेक्स्ट है हाउसिंग प्राइस इंडेक्स कौन रिलीज करता है जी, ये आरबीआई के द्वारा किया जाता है। और ये कहा जा रहा है कि हाउस की जो हाउसेस की जो रेट है वो लगातार डिक्लाइन कर रही है, डाउन चलती जा रही है, ये चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। फिर इसके अलावा चाइना देखो क्रिप्टो करेंसीज को और ज़्यादा कर्व करने के लिए तैयार है, क्रैकडाउन करने के लिए, जिसमें चाइना ने अपने खुद के बहुत से बैंक्स को या फाइनेंशियल फर्म्स को सीधा सीधा ये कह दिया कि आप लोग बिल्कुल भी, मतलब क्वेश्चन किए जा रहे हैं आप देखो, ठीक है, जिसमें कंस्ट्रक्शन बैंक भी आ गया, एलीपे भी आ गया, ठीक है। तो क्रिप्टो करेंसीज में ट्रेडिंग करने के लिए बिल्कुल मना कर रहा है। और मैंने आपको पहले बताया था जब भी हमने क्रिप्टो करेंसीज की बात की, ये डिसेंट्रलाइज मैनर में काम करता है, सेंट्रलाइज्ड कोई बैंक नहीं है, कोई अथॉरिटी नहीं है। तो ऐसे में चाइना तो एक अथॉरिटेरियन कंट्री है, वो कहाँ अलाउ करेगा क्रिप्टो करेंसीज को, कोई चांस ही नहीं बनता। क्योंकि अगर वहाँ के लोगों को इंडिपेंडेंसी मिलने लग गई करेंसी के बेसिस पे, तो फिर चाइना की जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसके हाथ में रह क्या जाएगा, सही है ना। तो वो चीज़ यहाँ पर सीधी सीधी दिखाई देती है। और इंटरनेशनली भी देखा जाए तो अभी अल सल्वाडोर ने अप्रूवल दिया है बिटकॉइन को, पर वो तो एकदम छोटे छोटे कंट्रीज उनकी करेंसी खुद की बना करके वो करेंगे क्या। अभी तक यूएसए की डॉलर से चला रहे थे, अब उन्होंने बिटकॉइन ले ली। कल को ना कोई रशिया मान लो, कल को ना रशिया अगर पावरफुल हो जाएगा तो वहाँ की रुबेल जो करेंसी है उसको मान लेंगे। वो तो छोटे छोटे टाइनी कंट्रीज, उनके कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। फ़र्क पड़ता है इन बड़े कंट्रीज़ को जो अपनी डोमिनेंस बनाना चाहते हैं। तो यही चीज़ की है चाइना के पीपल्स बैंक ऑफ चाइना ने कि भाई हम कैसे भी करके इस क्रिप्टो करेंसी को प्रमोट नहीं होने देंगे, अपनी खुद की क्रिप्टो करेंसी लॉन्च कर देंगे चाहे, ठीक है। ये चीज़ है पूरा मुद्दा। तो डिस्कशन में देखो मोटे मोटे जो मेन आर्टिकल्स थे वो हमने देख लिए। अब एक बार और देख लेते हैं, कुछ और लगे इंपॉर्टेंट तो।
इकोनॉमी पेज पे छोटी सी न्यूज़ ये है कि ओटीपी, पासवर्ड, लिंक, लिंकेज, इनको लेकर के बड़ी परेशानी आ रही है। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा जो नया इनकम टैक्स पोर्टल रिलीज़ किया गया है, बेसिकली इस पोर्टल को डेवलप किया गया इन्फोसिस कंपनी के द्वारा। तो ऐसे ग्लिचेस क्या पहली बार है? जी नहीं। एम सी ए 21 जब मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के द्वारा M C A 21 guidelines release की गई थी, उसका भी एक पोर्टल था एम सी ए 21, उसमें भी देखो बहुत सारी परेशानी आई थी। तो जी एस टी जब लॉन्च किया गया था जुलाई 2017 में, उस टाइम पे भी जी एस टी नेटवर्क में बहुत सारे इश्यूज आए थे, ठीक है। तो ऐसे में इन्फोसिस के ऊपर ये दारमदार है कि भाई बड़ा टेंडर है, काम करो अच्छे से, बाकी और कुछ काम का नहीं है, इसलिए मैं छोड़ रहा हूँ इस चीज़ को। इसके अलावा फॉरेन फंड्स जो हैं वो आउटफ्लो हो रहे हैं। ये देखो मैकेनिज्म, India है, ये पैसा आया, पैसा तो क्या डॉलर आया, इसका मतलब डॉलर की क्वांटिटी India में बढ़ गई। और मैंने आपको बताया था जिसकी क्वांटिटी बढ़ जाती है उसकी वैल्यू डाउन हो जाती है। पानी की वैल्यू अब होने लगी है, क्यों? क्योंकि पानी की शॉर्टेज होने लग गई है। मिट्टी की अभी भी शॉर्ट, मिट्टी की अभी भी वैल्यू नहीं है, वजह क्योंकि मिट्टी अभी भी क्या है, अबंडेंटली अवेलेबल है। पर हाँ, जो कंस्ट्रक्शन के लिए जो सैंड रिक्वायर्ड होती है, जो रिवर बेड से उठाई जाती है, जिसको बजरी बोलते हैं, उसकी उसकी देखो प्राइसेज आप कितनी राइज हो रही हैं। क्यों जी? क्योंकि उसकी शॉर्टेज है, समझ गए। तो ये डिमांड एंड सप्लाई है, जिसकी कमी है उसकी हमेशा इज्जत रहेगी। ओके, तो ऐसे में डॉलर्स की क्वांटिटी India में अगर मान लो इन्वेस्टमेंट के तौर पे आती रहती है, तो डॉलर भी अच्छा खासा क्वांटिटी में घूम रहा है मार्केट में और रुपया भी अच्छा खासा मार्केट में घूम रहा है, तो रुपए को कोई टेंशन नहीं है। अब क्या करेंगे, रुपए के बजाय अब डॉलर को जो इन्वेस्टर्स हैं वो ले जा करके यूएसए में इन्वेस्ट करना शुरू कर देंगे। क्यों? क्योंकि यूएसए में उनका अच्छा इंटरेस्ट रेट मिलने लग गया, ब्याज अच्छा मिलने लग गया, तो वो पैसा यहाँ से निकालेंगे यूएसए में लगा देंगे। तो डॉलर्स की क्वांटिटी क्या हुई India में डाउन, तो रुपए की क्वांटिटी डॉलर के कंपैरिजन में क्या हो जाएगी, और क्वांटिटी तो बढ़ जाएगी पर रुपए की वैल्यू डाउन हो जाएगी। और यही हुआ है कि 24 पैसा रुपए की वैल्यू डॉलर के अगेंस्ट गिर गई, ठीक है। बाकी और यहाँ पर कुछ भी काम का नहीं है, बैक चलते हैं। फिर वर्ल्ड पेज पे एक न्यूज़ छोटी सी है कि स्वीडन के प्राइम मिनिस्टर ने कॉन्फिडेंस मोशन में जीत नहीं पाए, तो अब स्वीडन में सरकार गिर गई। तो स्वीडन की कैपिटल है स्टॉकहोम, एक तो ये ध्यान रखेंगे आप। स्वीडन पर सरकार गिरी है जिनका नाम है यहाँ पर आप देख सकते हो स्टेफन लॉफेन, लॉफवेन, ठीक है। बाकी तो इंडोनेशिया में इनमें देखो केसेस फिर से आने लग गए हैं। बाइडन जो है वो अशरफ गनी, अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट अशरफ गनी और अब्दुल्ला अब्दुल्ला जो कि पॉलिटिकल लीडर हैं, इनके साथ में बातचीत करेंगे, क्योंकि लगातार वहाँ से ट्रूप्स विड्रॉ किए जा रहे हैं और अब बातचीत की जाएगी कैसे आगे अमेरिका और अफगानिस्तान मिलकर के काम कर सकते हैं। जैसे कि अब अफ़गानिस्तान के ट्रूप्स को, अफ़गानिस्तान के जो सोल्जर्स हैं उनकी ट्रेनिंग हो सके, उसके हिसाब से बताया जा रहा है। बाकी और कुछ भी इतना काम का नहीं है। और महाराष्ट्र में डेल्टा टू, डेल्टा का जो सेकंड डेल्टा प्लस वेरिएंट जो है ना कोविड का, उसके केसेज आने लग गए हैं। तो घरों पे बने रहिए, अब क्या करें, ज़िंदगी बड़ी मुश्किल हो रही है, कुछ कर नहीं सकते, लड़ना तो पड़ेगा ही भाई।
ठीक है, फिट रखो अपने आप को। Thank you.